4.4 इसमें है प्राइम फैक्टराइजेशन। प्राइम जो कि आप समझ चुके हैं 4.3 में, वो नंबर जो सिर्फ अपनी टेबल में आते हैं, और फैक्टराइज करना, उसका गुणन खंडन कर देना, उसको मतलब कोई नंबर, जैसे कि ये नंबर दिए गए हैं, इनको इस तरीके से ब्रेक कर देना अलग-अलग नंबर्स में कि जो नंबर हमें मिले हैं वो प्राइम नंबर भी हों और उनको मल्टीप्लाई करके यही नंबर आए। जैसे कि 90 है, फॉर एग्जांपल हमने 90 लिया, तो 90 को जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे इसका, तो जब हमें फैक्टर करके इसके जो कुछ नंबर्स मिलेंगे तोड़कर उसको या ब्रेक करके, तो वो नंबर प्राइम भी होंगे और उन्हें मल्टीप्लाई करके 90 भी आएगा। ये हो गया प्राइम फैक्टराइजेशन। दोनों ही क्वेश्चन में प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, बस इसमें फैक्टर ट्री ड्रॉ करना है और इसमें हमें डिवीजन मेथड यूज़ करना है। ठीक है, ये, ये जिस तरीके से एग्जाम्पल में ये दिखाए गए हैं, ये है फैक्टर ट्री। अब मैं आपको ये क्वेश्चन करना बताती हूँ, एक ही बार में आप दोनों चीज़ समझ जाएंगे। डिवीजन मेथड सिखाऊंगी और उसी में आपको फैक्टर ट्री ड्रॉ करना आ जाएगा। ठीक है, 90, मैं एक एग्जांपल 90 का लूँगी और एक एग्जांपल 140 का। तो पहले 90 लेते हैं। 90 लिया, अब हमने इस तरीके से हमें लाइन ड्रॉ करनी है। ठीक है, हमें ये देखना है 90 किसकी टेबल में आता है, 1 को नहीं लेना है यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि 1 ना ही प्राइम नंबर है ना ही कंपोजिट नंबर है। यहाँ बात चल रही है प्राइम फैक्टराइजेशन की, तो हमें सिर्फ प्राइम नंबर्स पे ही फोकस करना है। 2 से स्टार्ट करेंगे, 2 एक प्राइम नंबर है जिससे ये डिवाइड हो सकता है। ठीक है, तो जब हम 2 से 90 को डिवाइड करेंगे हमें आंसर 45 मिलेगा। ये समझ लीजिए कि जो डिवाइड अभी तक इस तरह करते थे, इसका आंसर हम यहाँ लिखते थे, इस बार अब यहाँ ना लिखकर इस आंसर को हमने यहाँ लिखा है। ठीक है, हमने वो आंसर यहाँ नहीं लिखा, यहाँ लिखा है। अब हमें अब 45 को, ये नया क्वेश्चन बन गया अब हमारे लिए। अब हमें 45 को डिवाइड करना है। 45 किसके टेबल में आता है? 2 के टेबल में तो नहीं आता, 3 के टेबल में आता है। 3 से ये डिवाइड हो जाएगा क्योंकि 4 और 5 9 होता है। ठीक है, तो ये 3 से डिवाइड हो जाएगा और 3 प्राइम नंबर भी है और हमें प्राइम नंबर ही चाहिए। तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। आप अगर आप इसे डिवाइड करोगे तो 15 आंसर आएगा, यानी जब हम इसी इस तरीके से डिवाइड करेंगे तो 15 आंसर आएगा। वो आंसर वहाँ ना लिख के हमें नीचे लिखना है। नेक्स्ट है अब 15, 15 भी 3 के टेबल में आता है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, और फाइव, फाइव खुद अपनी टेबल में आता है, फाइव वन ज़ा फाइव। मतलब ये ध्यान रखिए कि आप डिवाइड कर रहे हैं और जो डिवाइड में आंसर आप इस साइड लिखते थे ना, उसको आपने नीचे लिखा है। ठीक है, यही है डिवीजन मेथड। ठीक है, ये डिवीजन मेथड है। अब इसी डिवीजन मेथड से आप फैक्टर ट्री ड्रॉ कर दीजिए। 90 था, ये, ये रफ वर्क है। ठीक है, फिर मैं आपको सिर्फ ट्री दिखाना है। 90 था क्वेश्चन में, 90 डाला हमने सर्कल में। अब हमने ये दो लेग्स बनाए सर्कल में ही, आपको सारे नंबर लिखना है।
अब आप ये दो नंबर लेंगे, ये दो नंबर, फिर ये दो नंबर, फिर ये दो नंबर, फिर जहाँ पे वन आ गया वो नंबर आपको नहीं लिखना, ठीक है। तो two and forty five, two and forty five आपने यहाँ लिखा क्योंकि फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट नंबर आप लिखेंगे थ्री एंड फिफ्टीन, यानी अब टू को छोड़ देंगे, टू प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर जहाँ हमें मिल जाए उसको छोड़ दीजिए क्योंकि अब वो और फैक्टराइज नहीं हो सकता। अब फोर्टी फाइव हम फैक्टर करेंगे इसका, इसके दो लैक्स बनाए, यहाँ पे अब हमें क्या लिखना है, टू और फोर्टी फाइव हम लिख चुके हैं, अब हमें लिखना है थ्री और फिफ्टीन, थ्री और फिफ्टीन, थ्री भी अब प्राइम नंबर है, ये अब इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। अब फिफ्टीन को फैक्टराइज करेंगे, अब क्या बचा, थ्री और फिफ्टीन भी हो गया, अब बचा थ्री और फाइव, थ्री और फाइव, ठीक है। ये भी प्राइम नंबर है और ये भी प्राइम नंबर है, तो हमें इस एल शेप में प्राइम नंबर्स मिल गए। जब भी हमें इस एल शेप में इस तरीके से प्राइम नंबर मिल जाए, समझो क्वेश्चन हमारा हो गया है। अब देखो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, थ्री फिफ्टीन ज़ा फोर्टी फाइव या फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, किसी भी तरीके पर से पढ़ सकते हैं। फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, इस तरीके से हमें नंबर चाहिए होते हैं। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, इस तरीके से आना चाहिए। इस साइड या इस साइड जैसा आपको सही लगे प्राइम नंबर आप रख सकते हैं, ठीक है। अब इन्हें हमने मल्टीप्लाई में दिखाना है, two multiply three multiply three multiply five, two ninety is equal to two multiply three multiply three multiply five. अब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको नाइन्टी ही मिलेगा। टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन और एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी, ठीक है। मैंने आपको डिवीजन मेथड सिखाया और यहीं से आपको फैक्टर ट्री बनाना है इस तरीके से, ठीक है। एक बार अब मैं चलिए एक क्वेश्चन और बताती हूँ सेवेंटी टू का। सेवेंटी टू को फैक्टराइज करेंगे हम, टू की टेबल में से स्टार्ट करेंगे क्योंकि इवन नंबर है। तो जब हम इसे डिवाइड करेंगे टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, अब ये दोबारा टू के टेबल से डिवाइड हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, दोबारा ये टू के टेबल से डिवाइड हो जाएगा, टू नाइन ज़ा एटीन। अब ये जो नाइन है ये थ्री के टेबल में आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और ये थ्री वन ज़ा पे आएगा, थ्री वन ज़ा थ्री। अब आपको ये दो नंबर, फिर ये, फिर ये और फिर ये चाहिए। ये नंबर नहीं लिखना, जहाँ वन होगा वहाँ नहीं लिखना आपको, ठीक है। तो आपने क्वेश्चन में लिखा है सेवेंटी टू, लैक्स हर बार निकालने आपको, लैक्स निकाले इसके दो, ये आया two and thirty six, two and thirty six, फिर थर्टी सिक्स में से दो लैख निकाले, अब लिखेंगे टू थर्टी सिक्स हो गया, टू एटीन, टू एटीन, फिर एटीन के दो लैक्स, टू नाइन लिखा, टू नाइन, फिर नाइन के दो लैक्स निकाले और फिर हमने थ्री थ्री लिखा, थ्री थ्री। अब देखो ये prime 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 prime, ठीक है, इस तरीके से हमें नंबर मिल गए। और अब मल्टीप्लाई अगर आप करके देखोगे थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू एटीन ज़ा या एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू। ठीक है, इस तरीके से है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू, ये हो गया। अब seventy two is equal to ये सारे नंबर लिख देना, ये prime, two multiply two multiply two multiply three multiply three. ठीक है, एटी टू का आप फैक्टराइज करोगे तो एटी टू को फैक्टराइज करोगे टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, फोर्टी वन एक प्राइम नंबर है, फोर्टी वन वन ज़ा फोर्टी वन, सिर्फ दो ही नंबर आए हमारे पास, टू एंड फोर्टी वन, तो ये टू और फोर्टी वन ये हम लिख देंगे। ठीक है, ये भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है, इससे ज़्यादा ये आगे नहीं बढ़ेगा। अब ये है डिवीजन मेथड से निकालना, डिवीजन मेथड इसी को ही कहते हैं। ठीक है, वन फोर्टी है, वन फोर्टी हमने यहाँ लिखा और हम इस तरीके से लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम इसे टू से डिवाइड करेंगे क्योंकि इवन नंबर है, टू से डिवाइड हो जाएगा। हमेशा याद रखना प्राइम फैक्टराइजेशन का चैप्टर है, प्राइम फैक्टराइजेशन पूछा है तो प्राइम नंबर ही होने चाहिए, कंपोजिट नंबर नहीं होगा, वरना आपका सॉल्यूशन गलत हो जाएगा। तो टू से स्टार्ट किया क्योंकि टू एक प्राइम नंबर है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ज़ीरो का ज़ीरो। ठीक है, अब ये भी इवन नंबर, इवन नंबर है तो ये भी टू से डिवाइड हो जाएगा। टू से डिवाइड करेंगे इसे तो हमारा आंसर आएगा थर्टी फाइव। ठीक है, आंसर हमने यहाँ लिख दिया। अब थर्टी फाइव जो है फाइव के टेबल में आता है, फाइव से हम डिवाइड करेंगे, फाइव से अब जब हम डिवाइड करेंगे सेवन बार में जाएगा, आंसर हम यहाँ लिखेंगे। और सेवन खुद अपनी टेबल में आता है, सेवन से सेवन डिवाइड होगा वन बार में। ठीक है, बस अब क्या लिख देना आपको, one forty is equal to two multiply two multiply five multiply seven. बस इस तरीके से सारे ही सम्स आपको करने हैं। एक और बताती हूँ, seventy five, seventy five three के टेबल से डिवाइड हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, वन बचा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब आया आंसर ट्वेंटी फाइव। फाइव से ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करोगे, अच्छा अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरीके से डिवाइड हो रहा है तो ये डिवाइड वही है जो अभी तक आपने की है। जैसे फाइव से ट्वेंटी फाइव को आप डिवाइड करोगे तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, बस फ़र्क इतना है कि जो आंसर आप इधर लिखते थे ना आपको वो यहाँ लिख देना है। ठीक है, यहाँ नहीं लिखना है आपको। अब ये देखो कि ये फाइव फाइव से डिवाइड हो जाएगा वन बार में। ठीक है, फाइव वन ज़ा फाइव, वो वन वहाँ ना लिख के यहाँ लिखना है। बस seventy five is equal to three multiply five multiply five, three multiply five multiply five, multiply करके देखोगे तो यही आंसर आएगा, थ्री फाइव से फिफ्टीन, फिफ्टीन फाइव से सेवेंटी फाइव। ठीक है।